देश में खरीफ फसलों की कटाई का कार्य चल रहा है। इसके बाद रबी सीजन शुरू होगा। रबी सीजन में सबसे अधिक गेहूं की खेती की जाती है। गेहूं की बुवाई अभी शुरू नहीं हुई है। गेहूं की बुवाई अक्टूबर के अंतिम सप्ताह से शुरू होकर नवंबर दिसंबर तक चलेगी। इसके पश्चात गेहूं की फसल पककर मार्च अप्रैल में तैयार होगी। इस हिसाब से देखें तो नई गेहूं की नई फसल आने में अभी पाँच से छह माह की देरी है। इधर देश में गेहूं की आपूर्ति सीमित हो गई है। मंडी में भी गेहूं सीमित मात्रा में आ रहा है। वहीं सरकार भी खुले बाजार में गेहूं की बिक्री नहीं कर रही है। गेहूं की आपूर्ति बाधित होने की दशा में गेहूं के भाव में मजबूती आई है। मंडी में गज्जर गेहूं के भाव में भी तेजी देखने को मिल रही है। गेहूं के भाव नियंत्रित करने एवं जमाखोरी रोकने के लिए केंद्र सरकार ने गेहूं पर स्टॉक होल्डिंग लिमिट लगा दी है। यह लिमिट सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के traders, wholesaler, retailers, big chain retailers और प्रोसेसर्स पर लागू होगी। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए यह आदेश 31 मार्च 2025 तक लागू रहेगा। सरकार द्वारा जारी किए गए मापदंड के अनुसार अब होलसेलर्स के लिए स्टॉक सीमा 3000 टन होगी, जबकि प्रोसेसर के लिए यह प्रोसेसिंग कैपेसिटी का 70 परसेंट होगी। बिग चेन रिटेलर्स के लिए यह 10 टन प्रति आउटलेट होगी, जिसकी कुल सीमा 3000 टन होगी। सिंगल रिटेलर्स के लिए 10 टन होगी। केंद्र सरकार ने खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत अपने स्टॉक से गेहूं बेचने का प्लान फिलहाल स्थगित कर दिया है। केंद्र सरकार ने इसके बदले सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के अंतर्गत गेहूं का 35 लाख टन का अतिरिक्त कोटा 31 मार्च 2025 तक के लिए आवंटित करने का निर्णय लिया है, जिससे करीब 20 करोड़ लाभार्थियों को फायदा होने की उम्मीद है। इधर मंडियों में गेहूं की सीमित आवक होने गेहूं के दाम मजबूत रहे। इंदौर की छावनी अनाज मंडी में गेहूं की 1500 बोरी आवक बताई गई। मिल क्वालिटी 2700 से 2725, लोकवन गेहूं 2900 से 3000, मालवराज 2800 से 2825, पूर्णा 2850 से 2900 रुपये प्रति क्विंटल बिका। व्यापारियों की माने तो आने वाले कुछ दिनों के दौरान गेहूं के भाव में तेजी आने की संभावना है। गेहूं के भाव का पूर्वानुमान कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर के द्वारा जारी किया गया है। कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर यह पूर्वानुमान विगत 20 वर्षों के आंकड़ों के सांख्यिकी अध्ययन के आधार पर तैयार करता है। बाजार में विभिन्न कारकों के कारण वास्तविक बाजार एवं पूर्वानुमान मूल्य में अंतर संभावित है। गेहूं के भाव का यह पूर्वानुमान गेहूं की क्वालिटी पर आधारित है। कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार अक्टूबर 2024 में 2570 रू, नवंबर 2024 में 2633 रू, दिसंबर 2024 से 2613 रू प्रति क्विंटल रहेंगे। मंडी में गज्जर गेहूं के भाव जहां 2400 से 2900 रुपये प्रति क्विंटल तक बने हुए हैं, वहीं चपाती बनाने में प्रयुक्त होने वाली गेहूं की किस्म के भाव अधिक है।
मंडी में प्रमुख रूप से लोकवन, पूर्णा, शरबती, पूसा अहिल्या 1634 सहित कुछ अन्य वैरायटियों के दाम 2700 से 3200 रुपये प्रति क्विंटल तक है। व्यापार जानकारों के मुताबिक आने वाले समय में इन वैरायटियों के दाम 3500 रुपये प्रति क्विंटल तक होने की संभावना है। Bureau report, market times TV.